जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का संपूर्ण जी के जय चैनल पर। साथियों, जैसा कि आप सभी ने पिछले सेट्स में बताया कि हम लोग का सेट नंबर फोर जो है वो छूट गया था, तो आज के क्लास में हम लोग जो सेट नंबर फोर है उसे हम लोग आज के क्लास में पहले कंप्लीट कर लेते हैं। उसके बाद हम लोग आगे के सेट्स में की तैयारी कल से करेंगे। सेट नंबर सिक्स की जो है कल से तैयारी करेंगे और सेट नंबर फाइव कल ले लिया गया है। सेट नंबर फोर जो है वो गलती से अपलोड नहीं किया गया था, हमें ध्यान भी नहीं था और आप लोगों के मैसेज के कारण हमें ये पता लगा है कि सेट नंबर फोर हमने हमसे छूट गया था और सेट नंबर फोर आज के क्लास में हम लोग हम जो है आप लोगों के लिए कवर करा दे रहे हैं। तो देखिए, ये जो है हमारा Gyan bindu gs academy का टेस्ट सीरीज है जो कि वॉल्यूम वन है, जिसमें टोटल सेट्स बीस सेट से दिए गए हैं। अभी तक हम लोगों ने सेट वन टू थ्री और सेट फाइव को कंप्लीट कर लिया है और सेट नंबर फोर जो है हम लोग का छूट गया था। तो आज के क्लास में हम लोग इसे चलिए कंप्लीट कर लेते हैं। तो साथियों, अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगता है, पसंद आता है तो प्लीज़ इसे लाइक करें और जितना शेयर होता है उतना अपने दोस्तों के पास शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर ले। और जो भी साथियों, अगर जो भी दोस्त जो हैं हमारे, जो भी मित्र हैं वो पहले का वीडियो नहीं देखे हैं तो चैनल के प्लेलिस्ट में जा करके वो सभी वीडियो को वॉच करें और अपनी तैयारी को जीरो लेवल से बहुत ही मजबूत तरीके से बनाएं। तो चलिए आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, स्टार्ट करते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन कर रहा है, सिंधु सभ्यता स्थल धोलावीरा किस नदी के किनारे स्थित है? तो सिंधु सभ्यता स्थल धोलावीरा जो है लूनी नदी के किनारे अवस्थित है। Option number D is the right answer. दोस्तों आप लोग आप लोग भी अपना आंसर जरूर लगाइएगा और आंसर लगा करके हमें कमेंट में जरूर बताइएगा कि आप लोगों का कितना आंसर जो है सही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सही सुमेलित नहीं है? तो कौन सा जो सही सुमेलित नहीं है? तो देखिए वो है मत्स्य तक्षशिला। ऑप्शन नंबर डी जो है वो सही सुमेलित नहीं है, इसलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D. Next question, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। देखिए निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और बहुत देखिए पहला कथन कर रहा है कि बौद्ध धर्म मूलतः अनिश्वरवादी है और इसमें आत्मा का परिकल परिकल्पना नहीं है। सेकंड नंबर क्वेश्चन कथन कह रहा है कि बौद्ध धर्म में पुनर्जन्म की मान्यता नहीं है। तो देखिए इसमें कौन सा कथन सही है? तो ये है केवल पहला जो कथन है ये सही है। Option number A is the right answer, केवल वन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पंचतंत्र की रचना किस काल से संबंधित है? तो पंचतंत्र की जो रचना है वो गुप्त काल से संबंधित है। Option number B is the right answer, Gupta काल। नेक्स्ट क्वेश्चन, आयुर्वेद के आचार्य चरक का संबंध किस शासक से था? तो जो आयुर्वेद के आचार्य हैं उन चरक का संबंध किस शासक के साथ था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा Kanishka. Option number B is the right answer. देखिए आयुर्वेद के जो आचार्य थे चरक, उनका जो संबंध था वो कनिष्क शासक के साथ था।
नेक्स्ट क्वेश्चन, दीवाने इश्तिहाक किस विभाग के अंतर्गत आता था? तो दीवाने इश्तिहाक जो था वो पेंशन विभाग के अंतर्गत में आता था। Option number C is the right answer. Next question, Kashmir में प्रथम मुस्लिम वंश की स्थापना किसके द्वारा किया गया था? तो कश्मीर में प्रथम मुस्लिम वंश की स्थापना वो जो था शाहमीर के द्वारा किया गया था। Option number A is the right answer. Next question, Jahangir ने कितने, किसके नेतृत्व में आगरा में एक चित्रशाला का निर्माण करवाया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आगराजा। जहांगीर ने आगराजा के नेतृत्व में आगरा में एक चित्रशाला का निर्माण करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, अवध से अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्वकर्ता थे। तो कौन से थे नेतृत्वकर्ता अवध से जो अठारह सौ सत्तावन के क्रांति के थे? वो थे Begum Hazrat Mahal. Option number A is the right answer. Begum Hazrat Mahal जो थे वो अवध से अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न, निम्नलिखित में से कौन सा जो है लॉर्ड इरविन से संबंधित है? तो लॉर्ड इरविन से संबंधित है, तो देखिए पहला नंबर ऑप्शन है साइमन कमीशन का आगमन, ये नहीं है, ये गलत है। तो देखिए लॉर्ड इरविन से कौन सा जो संबंधित है, तो आइए और आगे का ऑप्शन देखते हैं। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन, हाँ ये सही है। Option number B is the right answer, यही जो है लॉर्ड इरविन से संबंधित है द्वितीय गोलमेज सम्मेलन। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन बालिका विद्यालय के संस्थापक थे? तो कौन जो थे बालिका विद्यालय के संस्थापक थे वो थे Jyotiba Phule. Option number C is the right answer, Jyotiba Phule थे जो कि बालिका विद्यालय के संस्थापक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ष 1934 में गठित सरफू समिति का संबंध था, तो किससे था गठित सरफू समिति का संबंध? तो वो था बेरोजगारी से। Option number A is the right answer. Next question, India for Indians के लेखक निम्नलिखित में से कौन था? तो कौन था इंडिया फॉर इंडियंस का लेखक? तो वो था Chittaranjan Das. Option number D is the right answer, Chittaranjan Das. Next question, Palkheda के युद्ध की समाप्ति किस संधि के तहत हुआ? तो किस संधि के तहत हुआ पालखेड़ा के युद्ध की समाप्ति? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मुंशी शिवगांव की संधि। Option number C is the right answer. Next question, निम्नलिखित आंदोलनों का सही सुमेलित कीजिए। तो निम्नलिखित आंदोलन जो है सूची वन में है और सूची टू जो है इनका वर्ष दिया गया है, इनको सही सुमेलित करना है। तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा पहला का दो, ये हो गया पहला का दो, दूसरा का चार, तीसरा का एक और चौथा का हो जाएगा तीन नंबर।
ठीक है, ये, ये जो है क्या बोलते हैं, चौथा का तीन हो जाएगा और तीसरा का, तीसरा का एक नंबर, पहला का हो जो है पहला का दो होगा। हाँ चलिए, तो यही है हम लोग का राइट आंसर दो चार एक तीन। तो दो चार एक तीन देखिए किसमें दिया गया है, ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है दो चार एक तीन। Option number B is the right answer. Next question देखिए, निम्नलिखित में से किस अधिनियम के तहत ब्रिटिश सरकार ने बंगाल के गवर्नर को बंगाल का गवर्नर जनरल बना दिया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी 1773 का रेगुलिंग regulating act. Option number D is the right answer. देखिए रेगुलेटिंग एक्ट ने अधिनियम जो कि 1773 में हुआ था, इसके अधिनियम के तहत ब्रिटिश सरकार ने बंगाल के गवर्नर को बंगाल का गवर्नर जनरल बना दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा कथन लोकसभा के अध्यक्ष के संदर्भ में सही नहीं है? तो कौन सा जो कथन है वो सही नहीं है लोकसभा के अध्यक्ष के संदर्भ में? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जब अध्यक्ष लोकसभा के पीठासीन अधिकार होते हैं तो वह प्रथमतः मत दे सकते हैं। Option number C is the right answer. ये जो है लोकसभा के संदर्भ, लोकसभा के अध्यक्ष के संदर्भ में सही नहीं है। Option number C is the right answer. Next question देखिए, क्वेश्चन नंबर 18 कह रहा है कि भारतीय संविधान के अनुसार भाषा का उल्लेख किस अनुसूची में है? तो भारतीय संविधान का जो अनुसार है भाषा सूची में आठवीं अनुसूची में है। Option number D is the right answer, आठवीं अनुसूची। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय लोगों को, लोगों की सर्वोच्च संप्रभुता का उद्योग उद्घोष भारतीय संविधान से है। तो भारतीय संविधान में किस भारतीय संविधान में है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उद्देशिका। Option number A is the right answer. भारतीय लोगों की जो सर्वोच्च संप्रभुता का उद्घोष भारतीय उद्देशिक संविधान में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी सीमित चुनाव सुधारों से संबंधित है? तो निम्नलिखित में से कौन सा जो है सीमित चुनाव सुधारों से संबंधित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इंद्रजीत गुप्ता समिति। Option number C is the right answer, Indrajit Gupta समिति। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ष 1968 में संसद में प्रथम लोकपाल किसके द्वारा पेश किया गया था? तो प्रथम जो लोकपाल था वो किसके द्वारा पेश किया गया था? तो वो थे Shanti Bhushan. Option number B is the right answer. Shanti Bhushan ने वर्ष 1948 में संसद में प्रथम लोकपाल पेश किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान का अनुच्छेद 143 राष्ट्रपति को शक्ति देता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मुख्य न्यायाधीश के से सलाहकारी की। मुख्य न्यायाधीश से सलाहकारी का जो भारतीय संविधान का अनुच्छेद 143 है राष्ट्रपति को शक्ति देता है। Option number C is the right answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी संसदीय समिति का अध्यक्ष विपक्षी दल, विपक्षी दल के सदस्यों में से होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा लोक लेखा समिति। Option number D is the right answer. लोक लेखा समिति जो होता है वो संसदीय संसदीय समिति का अध्यक्ष विपक्ष दल के सदस्यों में से होता है, इसे आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन संविधान सभा के सदस्य नहीं थे? तो निम्नलिखित में से जो थे कौन थे संविधान सभा के सदस्य नहीं थे? तो वो थे Mahatma Gandhi. Option number A is the right answer, Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi जो थे संविधान सभा के सदस्य नहीं थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी सुमेलित नहीं है? तो निम्नलिखित में से कौन सा जो है सुमेलित नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा स्थानीय स्वशासन जो है समवर्ती सूची, ये जो है सही सुमेलित नहीं है। Option number B is the right answer. और आप लोग इसका सही जो होगा स्थानीय स्वशासन का जो सही सूची होगा उसको आप लोग जरूर कमेंट में करके बताइए, ताकि हम भी देखें कि कितने बच्चे सही मार रहे हैं, सही अपने टेस्ट को दे रहे हैं। आगे देखिए, किसी भी राज्य में मुख्यमंत्री डैश, तो किसी भी राज्य में जो मुख्यमंत्री है वो विधानसभा द्वारा निर्वाचित किया जाता है, गलत है। राज्यसभा द्वारा निर्वाचित किया जाता है, गलत है। विधानसभा में सभा में बहुमत दल द्वारा मनोनीत किया जाता है, यह भी गलत है। इनमें से कोई नहीं। Option number D is the right answer. किसी भी राज्य में मुख्यमंत्री इनमें से कोई नहीं होता है। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, सत्ताईस नंबर क्वेश्चन हम लोग का कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन दो बार उपराष्ट्रपति निर्वाचित हुए हैं? तो निम्नलिखित में से कौन से हैं जो दो बार उपराष्ट्रपति के पद पर निर्वाचित हुए हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा Sarvepalli Radhakrishnan. Option number B is the right answer. Next question, निम्नलिखित में से किसने राष्ट्रीय विकास परिषद को सुपर कैबिनेट की सत्ता दी है? तो किसने दी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा K Santhanam. Option number A is the right answer. देखिए के संथानम ने राष्ट्रीय विकास परिषद को सुपर कैबिनेट की सत्ता दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में सही वरीयता क्रम चुने। तो भारत में जो सही जो वरीयता क्रम है उसको चुनना है। देखिए यहाँ से पहला कह रहा है कि राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, कैबिनेट मंत्री, राज्यपाल, नहीं गलत है ये। राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, मुख्य न्यायाधीश, ये भी गलत है। आगे का ऑप्शन देखते हैं। आगे का ऑप्शन कह रहा है कि राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, राज्यपाल और तब भूतपूर्व राष्ट्रपति, हाँ ये जो है सही है। Option number C is the right answer. आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, संयुक्त बैठक बैठक की प्रक्रिया को भारतीय संविधान में किस देश से ग्रहण किया गया है? तो संयुक्त देश की बैठक को भारतीय संविधान में किस देश से ग्रहण किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया से किया गया है। Option number D is the right answer. Next question, निम्नलिखित में से कौन भूतापीय ऊर्जा संबंधित क्षेत्र क्षेत्र का सही सुमेल नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जो कि सही सुमेल नहीं है सूरजकुंड हरियाणा। सूरजकुंड हरियाणा जो है वो सही सुमेलित नहीं है। Option number A is the right answer. और ये बाकी तीन जो है ये सही सुमेलित है। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन, तुजू दर्रा स्थित है। तो तुजू दर्रा जो है वो मणिपुर में स्थित है, इसे आप लोग याद रखिएगा। Option number B is the right answer. Next question, Deoni एक नस्ल है। तो देवनी जो है वो क्या चीज़ का नस्ल है? तो गाय की एक नस्ल है Deoni. Option number D is the right answer. Next question, Phawngpui राष्ट्रीय बाग भारत के किस राज्य से राज्य में स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा भारत के किस राज्य में स्थित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा मिजोरम। मिजोरम में फोंगपुई राष्ट्रीय बाग जो है वो भारत के मिजोरम में स्थित है। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन प्रायद्वीपीय भारत की नदी नहीं है? तो निम्नलिखित में से जो है कौन सा है प्रायद्वीपीय भारत की नदी नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D Damodar. Option number D is the right answer, Damodar. Next question, इनमें से कौन दक्षिण अफ्रीका का एक पवन है? इनमें से जो कौन है जो दक्षिण अफ्रीका का एक पवन है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वर्गस। वर्गस जो है दक्षिण अफ्रीका का एक पवन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सतजल परियोजना निम्नलिखित में से किस नदी पर है? तो सतजल जो परियोजना है वो निम्नलिखित में से किस नदी पर है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा चिनाब नदी पर है। चिनाब नदी पर सतजल परियोजना उपस्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अबोहर अभ्यारण्य किस राज्य में है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पंजाब राज्य में है। अहोरन अभ्यारण्य पंजाब राज्य में अवस्थित है। Option number A is the right answer. Next question, निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य आंध्र प्रदेश से संबंधित है? तो निम्नलिखित में से जो कौन सा नृत्य है जो आंध्र प्रदेश से संबंधित है वो है Kuchipudi. Option number D is the right answer. Next question, Gangotri, Yamunotri एवं बद्रीनाथ जैसे तीर्थ स्थल निम्नलिखित में से कहाँ पर स्थित है? तो ये जो तीनों है वो कहाँ पर स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हिमाचल श्रेणी में स्थित है। Option number B is the right answer. Gangotri, Yamunotri एवं बद्रीनाथ जो है वो हिमाचल श्रेणी में तीर्थ में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लुसाई की पहाड़ी भारत के किस राज्य में है? तो लुसाई की जो पहाड़ी है वो भारत के मिजोरम मिजोरम राज्य में है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A. Next question, Bharat का बरौनी तेल शोध भारत का बरौनी तेल शोधक कारखाना स्थित है। तो भारत का जो बरौनी तेल शोधक कारखाना है वो स्थित है कहाँ पर? महाराष्ट्र में स्थित है। Option number B is the right answer, Maharashtra में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मत्स्य उत्पादन से कौन सी क्रांति संबंधित है? तो मत्स्य उत्पादन से जो है वो कौन सा क्रांति संबंधित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा खेत क्रांति, पीली क्रांति, ये दोनों गलत है। आगे देखिए ऑप्शन में क्या दिया गया, नीली क्रांति और भूरी क्रांति। इसका सही आंसर हो जाएगा नीली क्रांति। Option number C is the right answer. Next question देखिए, रेड डाटा बुक का प्रथम प्रकाशन वर्ष है, तो रेड डाटा बुक का जो प्रथम प्रकाशन वर्ष है वो होगा 1964। Option number B is the right answer. Next question देखिए, केवलादेव धाना नेशनल पार्क से कौन सी नदी बहती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कौन सी नदी जो बहती है केवलादेव धाना नेशनल पार्क से बहती है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा वानगंगा नदी। Option number B is the right answer. Next question देखिए, डुरंड कप का संबंध किस खेल से है? तो डुरंड कप का जो संबंध है वो फुटबॉल के खेल से है। Option number A is the right answer. Next question, Bharat में राष्ट्रपति आय की गणना किसके द्वारा की जाती है? तो भारत में राष्ट्रपति की जो आय की गणना है वो की जाती है केंद्रीय सांख्यिकी कार्यालय के द्वारा। Option number C is the right answer. Next question, मुद्रा का प्राथमिक कार्य कौन सा है? तो मुद्रा का जो प्राथमिक कार्य है वो है विनिमय का माध्यम। Option number D is the right answer. मुद्रा का प्राथमिक कार्य विनिमय का माध्यम है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंपीरियल बैंक की संस्थापना किस वर्ष में की गई थी? तो इंपीरियल बैंक की जो संस्थापना है वो 1955 ईस्वी में किया गया था, इसे आप लोग याद रखिएगा। Option number A is the right answer. साथियों, अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आता है तो इसे प्लीज वीडियो को लाइक करें और शेयर करें अपने व्हाट्सएप ग्रुप में, अपने टेलीग्राम में, अपने इंस्टाग्राम में, जहां पर भी शेयर हो सकता है वहां पर भी शेयर करें। और अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमें भी साथियों थोड़ा सपोर्ट करिए। जिस तरह से हम आप लोगों की तैयारी कराते हैं, हमें भी थोड़ी सी जरूर सपोर्ट की जरूरत है, हमें भी थोड़ा सा सपोर्ट जरूर करें छात्रों। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, कवर शब्दावली का संबंध किस खेल, किस खेल से है? तो कवर जो शब्दावली का संबंध जो है वो क्रिकेट खेल से है। Option number A is the right answer. और आप लोगों को एक चीज़ बता दें कि ये जो टेस्ट सीरीज है, इसीलिए इसका सिर्फ और सिर्फ आंसर बतलाया जाता है आप लोगों को, ताकि आप लोगों को सेट भी मारवाया जाता है कि आप लोगों का कितना सही होता है। आप लोग इसे कमेंट में जरूर बताइए कि आप लोगों का कितना सही होता है, ठीक है। और अगर आप लोग को डिस्क्रिप्शन के डिस्क्राइब करके टोटल अगर पढ़ना है विद डिस्कशन के साथ, तो सुबह में एडुटेरिया पब्लिकेशन का भी क्लास लिया जा रहा है, वहाँ पर आइए और उसको अच्छे से पढ़िए विद डिस्कशन के साथ। आप लोगों की फुल तैयारी bihar daroga के लिए ही कराई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें सबसे बड़ा कौन है? तो इनमें जो सबसे बड़ा है वो है petabyte. Option number D is the right answer. Petabyte is the right answer, जो कि सबसे बड़ा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी वस्तु के संवेग में परिवर्तन की दर जो है उस वस्तु पर आरोपित बल के समानुपाती होता है, वह संवेग परिवर्तन बल के दिशा में होता है। यह नियम निम्न में से संबंधित है। तो यह जो नियम है निम्न में से किस पर संबंधित है? तो न्यूटन गति का द्वितीय नियम पर संबंधित है। Option number B is the right answer. Next question देखिए, निम्नलिखित में से भिन्न को पहचानें। तो निम्नलिखित में से भिन्न को पहचानना है जो कि अलग है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा kilowatt. Option number C is the right answer, kilowatt हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, घुलनशील नमक मिलाने पर जल का पृष्ठ तनाव क्या होता है? जल का पृष्ठ तनाव बढ़ता है, घटता है या फिर क्या होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरिवर्तित रहती है, उपरिवर्तित रहती है। Option number D is the right answer. घुलनशील नमक में घुलनशील नमक मिलाने पर जल का जो पृष्ठ होता है अपरिवर्तित रहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ध्वनि की प्रबलता स्वर व्यक्त करने का मात्रक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फोन है। Option number D is the right answer. ध्वनि की जो प्रबलता स्वर है वो व्यक्त करने के का मात्रक है, तो फोन को व्यक्त करने का मात्रक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रकाशित तंतु किस सिद्धांत पर आधारित है? तो प्रकाशित जो जो तंतु है वो पुण्य आंतरिक परावर्तन पर आधारित है। Option number D is the right answer. Next question, microphone ध्वनि ऊर्जा की डैश में परिवर्तन करता है। तो माइक्रोफोन जो है ध्वनि ऊर्जा की डैश में परिवर्तित करता है। तो क्या चीज में परिवर्तित करता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। माइक्रोफोन की जो ध्वनि ऊर्जा होती है, ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 58 हमारा क्या कहता है। हाँ देखिए क्वेश्चन नंबर 58 है कि इनमें से कौन जो है तृतीय श्रेणी का उत्तोलक है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जो कि तृतीय श्रेणी का उत्तोलक है वो है चिमटा। Option number A is the right answer. Next question, नाभिकीय रिएक्टर में मंदक के रूप में प्रयोग किया जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ग्रेफाइट को किया जाता है। नाभिकीय रिएक्टर के मंदक के रूप में ग्रेफाइट को प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हवा की गति को मापने वाला उपकरण है। तो हवा की गति को क्या कौन से उपकरण से मापते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा anemometer. Option number B is the right answer. Anemometer है जो कि हवा की गति को मापने का एक उपकरण है, अनीमोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन, आवागाड्रो संख्या का मान होता है। तो आवागाड्रो जो संख्या का मान होता है वो होता है six point zero two two into ten का power twenty three. Option number C is the right answer. Next question, तत्वों का भौतिक एवं रासायनिक गुणधर्म उनके परमाणु भारों के आवर्त होते हैं, यह नियम है। तो ये जो है नियम है, इसका राइट आंसर हो जाएगा मेंडलीव नियम है। देखिए तत्वों का जो भौतिक एवं रासायनिक गुणधर्म उनके परमाणु भारों से अवस्थित होते हैं, वो जो है मेंडलीव नियम है, मेंडलीव नियम है। Option number C is the right answer. Next question, निम्नलिखित में से कौन सा गैस में ठोस का विलयन है? तो निम्नलिखित में से कौन सा गैस में ठोस का विलयन है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पीतल। Option number C is the right answer. Next question, pH scale का खोज करता है। तो पीएच स्केल का जो खोज करता है वो कौन है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा Sorensen. Option number C is the right answer. Sorensen pH scale का खोज करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हीरा के कार्बन परमाणु एक दूसरे से किस बंधन द्वारा जुड़ा होता है? तो हीरा के कार्बन परमाणु जो है वो एक दूसरे से किस बंधन द्वारा जुड़ा होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सहसंयोजी बंधन। Option number D is the right answer. सहसंयोजी बंधन के द्वारा हीरा के कार्बन परमाणु एक दूसरे से जुड़े हुए रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, डेलोमाइट अयस्क है। तो डेलोमाइट जो है वो कैल्शियम का अयस्क है। Option number A is the right answer. Next question, chlorine gas बनाने की डिकन विधि में उत्प्रेरक के रूप में प्रयोग किया जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा Cupric chloride. Option number B is the right answer. देखिए क्लोरीन गैस बनाने की डिकन विधि में जो क्यू क्यूप्रिक क्लोराइड के रूप में प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, टीएनटी यानी कि ट्राई नाइट्रो टॉलुइन क्या है? टीएनटी का फुल फॉर्म है, पहला नंबर तो टीएनटी का फुल फॉर्म है ट्राई नाइट्रो टॉलुइन, और ये जो है आखिर क्या चीज़ है टीएनटी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा विस्फोटक है। Option number C is the right answer, विस्फोटक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन एक रेडियो सक्रिय द्रव्य धातु है? तो निम्नलिखित में से कौन सा जो है एक रेडियो सक्रिय धातु है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा francium. Option number C is the right answer, francium जो है वो एक रेडियो सक्रिय धातु है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पेट्रोल की गुणवत्ता का मापक है। तो पेट्रोल की जो गुणवत्ता का मापक है इसका सही आंसर हो जाएगा ऑक्टेन संख्या। Option number A is the right answer. Petrol की गुणवत्ता का जो मापक है वो है ऑक्टेन संख्या। Option number A is the right answer. Next question, मानव शरीर के कौन सी शिरा ऑक्सीजन युक्त रक्त को ले जाती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी फुसफुस शिरा। देखिए फुसफुस शिरा जो है, फुसफुस शिरा जो है वो मानव शरीर के शिरा ऑक्सीजन को युक्त रक्त को ले जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मनुष्य के किस अंग ग्रंथि से कैल्सीटोनिन हार्मोन का स्राव होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पराअणु ग्रंथ। पराअणु ग्रंथ जो है वो मनुष्य के मनुष्य के पराअणु ग्रंथि जो से कैल्सीटोनिन हार्मोन का स्राव होता है, इसे आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प जो है वो समजात अंगों के उदाहरण है? तो कौन सा विकल्प जो है इसमें से समजात अंगों के उदाहरण है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बंदर के, बंदर से हाथ, बंदर से हाथ जो है विकल्प समजात अंगों से उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन मत्स्य है? तो निम्नलिखित में से जो है कौन सा मत्स्य है? तो वो है समुद्री घोड़ा। Option number A is the right answer. समुद्री घोड़ा जो है वो इन चारों में से मत्स्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बोमेन संपुट इकाई है। तो बोमेन संपुट जो है वो इकाई है, वो क्या चीज़ का है? तो उत्सर्जन का एक इकाई है। बोमेन संपुट जो है उत्सर्जन का एक इकाई है। Option number B is the right answer. Next question, इनमें से कौन पॉलीसेकेराइड्स का उदाहरण है? इनमें से जो कौन है पॉलीसेकेराइड्स का उदाहरण है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B galactose. Galactose जो है वो पॉलीसेकेराइड्स का उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन, फाइकोलॉजी संबंधित है। तो फाइकोलॉजी जो है शैवाल का अध्ययन से संबंधित है। Option number B is the right answer. Phycology जो है शैवाल का अध्ययन से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मास्ट मास्ट कोशिकाएं पाई जाती है। तो मास्ट कोशिकाएं जो है वो पाई जाती है, इसका सही आंसर हो जाएगा संयोजी ऊतक में पाई जाती है मास्ट कोशिकाएं। Option number A is the right answer. Next question, यूग्लीन का प्रचलन अंगक है, तो यूग्लीन का जो प्रचलन अंगक है वो हो जाएगा option number B flagella. Euglena का प्रचलन अंगक फ्लैजिला है। Option number B is the right answer. Next question, मटर पौधा है, मटर जो है वो कैसा पौधा है? तो वो है साग पौधा है। मटर एक साग पौधा है। Option number A is the right answer. Next question, उत्तरी चैनल को पार करने वाले पहले उत्तरी पूर्वी भारतीय एलिवंश अली हजारी किस राज्य से संबंधित है? तो जो है किस राज्य से संबंधित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा असम से संबंधित है। देखिए option number A is the right answer. उत्तरी चैनल को पार करने वाले पहले जो उत्तरी पूर्वी भारतीय एलविंस अली हजारी जो थे वो असम राज्य से संबंधित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत फ्रांस और संयुक्त अरब अमीरात के बीच पहली पहली त्रिपक्षीय विदेश मंत्रियों की बैठक किस देश में आयोजित की गई थी? तो किस कहां पर की गई थी, किस देश में आयोजित की गई थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा America. Option number B is the right answer, America. Next question, American Express India के नए सीईओ कौन बने हैं? तो अमेरिकन एक्सप्रेस इंडिया के जो नए सीईओ बने हैं वो हैं Sanjay Khanna. Option number C is the right answer. American Express India के नए सीईओ कौन है? संजय खन्ना है। Option number C is the right answer. Next question, हाल ही में संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकारी आयोग के नए प्रमुख कौन बने हैं? तो हाल ही में जो संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकारी जो आयोग के नए प्रमुख बने हैं वो हैं Volker Turk. Option number C, option number D is the right answer, Volker Turk सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में भारतीय मूल की बैरिस्टर सुएला ब्रेब्रे ब्रेवरमैन किस देश की नई गृह मंत्री बनी है? तो किस देश की जो नई गृह मंत्री बनी है वो है ब्रिटेन की। Option number D is the right answer, Britain. Next question, Bharat का पहला लिथियम सेल विनि विनिर्माण संयंत्र भारत के किस राज्य में शुरू किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा भारत किस राज्य में शुरू किया गया है? तो आंध्र प्रदेश में शुरू किया गया है। Option number A is the right answer. Next question, किस भारतीय सुंदरी ने मिस दिवा यूनिवर्स 2022 का खिताब जीता था? तो किस भारतीय सुंदरी ने मिस दिवा यूनिवर्स 2022 का खिताब जीता था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा Divita Roy. Option number B is the right answer. आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 88 कह रहा है हमारा कि किविधु सैन्य शिविर का जो नाम किसके नाम पर रखा गया है? तो किविधु सैन्य शिविर का जो नाम है वो किसके नाम पर रखा गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जनरल बिपिन रावत के नाम पर रखा गया है। Option number D is the right answer. Next question, कौन से भारतीय शहर UNESCO global network of learning learning cities में शामिल हुए हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कौन से जो भारतीय शहर है, तो इसका राइट आंसर होगा वाराणसी, लखनऊ और कोची। वाराणसी, लखनऊ और कोची ये ऐसे भारतीय शहर हैं जो कि UNESCO global network of learning cities में शामिल हुए हैं। Option number A is the right answer. Next question देखिए, क्वेश्चन नंबर 90 कह रहा है कांग्रेस पार्टी भारत जोड़ो यात्रा को कितने राज्यों तक संचालित करेगी? तो कितने राज्यों तक संचालित करेगी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 12 राज्यों तक संचालित करेगी। Option number A is the right answer. Next question, महिला समानता दिवस कब मनाया जाता है? तो महिला समानता दिवस जो है 26 अगस्त को मनाया जाता है। Option number C is the right answer, महिला समानता दिवस 26 अगस्त को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में होमी भाभा कैंसर अस्पताल और अनुसंधान केंद्र का उद्घाटन किया है? तो नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में होमी भाभा कैंसर अस्पताल और अनुसंधान केंद्र का उद्घाटन किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पंजाब में किया है। Option number B is the right answer. Next question, NASA के पार्कर सोलर प्रोब ने अंतरिक्ष से किस ग्रह की सतह के चित्र लिए हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा किस ग्रह के चित्र जो लिए हैं, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी शुक्र। देखिए नासा के पार्कर सोलर जो है वो प्रोब ने अंतरिक्ष, अंतरिक्ष से शुक्र ग्रह के सतह के चित्र लिए हैं। Option number D is the right answer. Next question, चक्रवात बिसिराई ने किस देश को सबसे अधिक प्रभावित किया है? तो चक-, चक्रवात जो बिसिराई है उसने मेडागास्कर, मेडागास्कर देश को सबसे अधिक प्रभावित किया है। Option number A is the right answer. Next question, Bharat press स्वतंत्रता रिपोर्ट 2021 में कौन सा राज्य शीर्ष पर रहा है? तो कौन सा जो राज्य है भारत प्रेस स्वतंत्रता रिपोर्ट 2021 में शीर्ष पर रहा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा Jammu Kashmir. Option number C is the right answer. Jammu Kashmir जो है भारत प्रेस स्वतंत्रता रिपोर्ट 2021 में जो है शीर्ष पर रहा है। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र महा महासभा के सत्रहवें सत्र के अध्यक्ष कौन बना है? तो सत्रहवें जो सत्र के अध्यक्ष बना है वो है Kwasi Korosi. Option number A is the right answer. Kwasi Korosi जो है वो संयुक्त राष्ट्र महासभा के सत्रह सतहत्तरवें सत्र के अध्यक्ष बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, डेम सेंड्रा मेसन किस देश की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है? डेम सेंड्रा जो है वो मेसन देश की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है। तो किस देश की बनी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D Barbados. Option number D is the right answer. देखिए बारबाडोस जो है वो बेम सेन, बेम सेंड्रा मेसन, मेसन जो है बेम सेंड्रा मेसन बारबाडोस की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, वैश्विक विनिर्माण जोखिम सूचकांक 2021 के भारत का स्थापना है। वैश्विक विनिर्माण जो है जोखिम सूचकांक 2021 के भारत का स्थापना है। तो कौन सा भारत का स्थापना है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सेकंड है। वैश्विक विनिर्माण जोखिम सूचकांक 2021 के भारत का स्थान सेकंड नंबर पर है। Option number A is the right answer. Next question, किस राज्य द्वारा प्रोजेक्ट सद्भावना शुरू किया गया है? तो किस राज्य के द्वारा प्रोजेक्ट सद्भावना शुरू किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C Assam. Assam राज्य के द्वारा प्रोजेक्ट सद्भावना शुरू किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पुस्तक डेमोक्रेसी पॉलिटिक्स एंड गवर्नेंस के लेखक कौन है? तो पुस्तक डेमोक्रेसी पॉलिटिक्स एंड गवर्नेंस के जो लेखक है वो है Surya Prakash. Option number A is the right answer. Surya Prakash जो है पुस्तक डेमोक्रेसी पॉलिटिक्स एंड गवर्नेंस के लेखक हैं।
तो साथियों यही था हमारा आज का सेट नंबर फोर का जो टेस्ट टेस्ट सीरीज फोर जो हम आप लोगों को कंप्लीट करा दिए। कल के क्लास में हम लोग देखेंगे टेस्ट सीरीज जो फाइव जो कि आगे ऐसे ही वॉल्यूम वन में टोटल बीस सेट्स हैं, उसके बाद वॉल्यूम टू में बीस से लेकर चालीस सेट्स हैं। आप लोगों को चालीसों सेट्स कवर करा दिए जाएंगे एग्जाम से पहले। अगर एग्जाम अगर पहले आता है तो आप लोगों को एक दिन में दो दो टेस्ट सीरीज कराया जाएगा, और मगर आप लोगों का सारा टेस्ट सीरीज जो है कंप्लीट कराकर आप लोगों की तैयारी बहुत ही जीरो लेवल से मजबूत करा दी जाएगी हमारे इस चैनल के माध्यम से। तो साथियों अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ इसे लाइक करें और जितना शेयर होता है उतना शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे और आप लोग अपनी तैयारी जीरो लेवल से करके संपूर्ण अच्छे से तैयारी करके इस बार जॉब लेकर ही छोड़े। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और साथियों आप लोगों से और एक अनुरोध है कि प्लीज़ हमें भी सपोर्ट करिए, हमें भी अभी सपोर्ट की जरूरत है। जिस तरह से हम आप लोगों के लिए आठ आठ घंटा बारह बारह घंटा मेहनत करते हैं, सभी क्लास लेते हैं एक दिन में तीन।